Hello welcome to this podcast आज हम NEET UG में डिस्कस करने जा रहे हैं कि how to study for the remaining one month जैसे आपको पता है कि NEet UG के लिए थर्टीन सितंबर को एग्ज़ाम है संडे को, और हार्डली आज से एक महीना और तेरह दिन के अराउंड आपके लिए बचता है। तो इस ये क्रूशियल टाइम है, जो एक मंथ है, ये आपका रैंक डिसाइडिंग फैक्टर बन जाता है कि जो आपने दो सालों या अगर आप ड्रॉप कर रहे हो तो तीन साल या चार साल, जितने भी सालों से आपने मेहनत की है, वो आपने पूरी उन दो साल या तीन साल की मेहनत सारी कंपाइल करनी है इस एक महीने, डेढ़ महीने के अंदर और आपने पुश करना है अपने आप को ताकि आप सारा कुछ कवर कर पाएँ। और इसके लिए हम, मैं इम्पॉर्टेंट चीज़ें जो आपको अपने एक्सपीरियंस से आज बताऊंगा। तो लेट्स गेट स्टार्टेड सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट है कि नीट पीजी में NEET UG में आपको एनसीईआरटी पे ही फोकस रखना है स्पेशली बायोलॉजी बायोलॉजी का आपने सिर्फ और सिर्फ अब इन लास्ट महीने में एनसीईआरटी को पूरे के पूरे निचोड़ डालना है, रट डालना है। In and out cover to cover page to page आपने सारा कुछ एनसीईआरटी का पढ़ना है और जो कुछ भी आपको इम्पोर्टेंट लगता है वो आपने याद करना है। तो ये तो हो गया एनसीईआरटी केमिस्ट्री में भी आपने ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के रिएक्शंस जो एनसीईआरटी में दे रखे हैं इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री तो 100 परसेंट एन से कवर करनी है। ये दोनों आपने एनसीईआरटी से कवर करने हैं और इसके बाहर आपने अभी फ़िलहाल नहीं जाना। फिज़िक्स के आपने previous year hundred and one percent solve करने हैं जो टेन ईयर्स आते हैं और अब आप अपने जो हाई प्रोफाइल बुक्स हैं जैसे एच सी वर्मा, ये अब साइड कर दीजिए, इनकी कोई ज़रूरत नहीं है। सिर्फ़ और सिर्फ आपने आपका फर्स्ट एम होना चाहिए, आपको सारे जो टेन ईयर्स हैं be it for biology be it for chemistry be it for physics आपको टेन ईयर्स हर एक क्वेश्चन आना चाहिए, वो आपने करने हैं। Ninety to ninety five percent ऐसे बच्चे होते हैं जिन्होंने टेन ईयर्स नहीं टच किए होते। टेन ईयर्स बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है आपके लिए इस क्रूशियल टाइम पे, आपने वो ज़रूरी करने हैं। उसके बाद ही आपने जब अगर वो कंप्लीट हो जाते हैं तभी आपने जो आपको आपके कोचिंग वाले टेस्ट देते थे उनको टच करना है। पहले आपने हमेशा हर एक सब्जेक्ट के टेन ईयर्स करने हैं। अगर किसी में डाउट आता है या कोई आपको डिफ़िकल्ट लगता है कि ये मेरे से एग्ज़ाम में सॉल्व नहीं होगा तो वो आपने दोबारा उसको मार्क करके रखना है कि आप उसको दोबारा सॉल्व कर पाएँ। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपको अपने दिमाग में नोट करना है इस टाइम। और तीसरा कि आपको ये कुछ ऐसा फेज़ होता है कि जिसमें आपको थोड़ा बहुत एंशियसनेस होगी, एनजाइटी होगी, थोड़े बहुत टेंशन होगी, ये बट ऑब्वियस ही बातें हैं। तो आप अब सारे फ़िलहाल लॉकडाउन में कोचिंग में तो नहीं होगे, अपने घरों में बैठे होगे, तो घर वालों के साथ रहो, उनसे बातें करो, सारा कुछ एक्सपीरियंस शेयर करो, ताकि आपका जो भी थोड़ी टेंशन है वो रिलैक्स रहो। और अच्छा खाओ पियो, बाहर का खाना नहीं खाना आपने, बिल्कुल भी बाहर का फूड नहीं खाना। थोड़ा सा योगा करो, माइंड रिलैक्स रखने के लिए मेडिटेशन करो इस टाइम पे, वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और अपना कॉन्फिडेंस बूस्ट करने के लिए प्रीवियस ईयर, बार बार कह रहा हूँ मैं, बार बार रिपीट कर रहा हूँ, you should practice previous ten years during this one month. ये आपने ज़रूर करना। Biology N C R T is a must, बार बार पढ़ो उसे, हर एक चैप्टर पढ़ो, इन एंड आउट, जो पुरानी चीज़ें हैं, डायग्राम्स, फोटोज़ सारी देखो, बहुत ज़्यादा ही इंपॉर्टेंट है ये चीज़ें। और बाकी सारा कुछ अपने जो फेसबुक, व्हाट्सएप, एक महीना बिल्कुल डिसकनेक्टेड हो जाओ, सिर्फ और सिर्फ अपनी बुक्स पे ही ध्यान दो। अगर कोई भी आपको किसी चीज़ की किसी भी प्रकार की कोई डाउट है या कुछ और आप चाहते हो कि किसी और टॉपिक में मैं कोई आपके साथ ये वीडियो डिस्कस करूं, तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना और लाइक ज़रूर करना मेरे चैनल को। अगर कुछ कमी लगे तो please do mention that in comments also. Thank you for listening to me.